Hello friends, welcome to my YouTube channel. Exercise 12.2 से क्वेश्चन नंबर 1 करेंगे। Determine if the following are in proportion. आगे आपको कुछ नंबर्स दे रखे हैं, जैसे ए पार्ट के अंदर ये चार नंबर दे रखे हैं, 15, 45, 40 और 120। आपको ये बताना है कि ये जो चारों नंबर्स हैं क्या ये proportion में हैं या नहीं है। तो proportion का मतलब होता है कि अगर कोई दो रेशियोज इक्वल हैं तो बोली जाती है कि वो proportion है। अब ये पता करने के लिए कि ये चारों नंबर्स proportion में है या नहीं है, हम बारी-बारी से पहले और दूसरे का, जो पहला और दूसरा नंबर है इससे एक ratio तैयार करेंगे और जो तीसरा और चौथा है इससे एक दूसरी ratio तैयार करेंगे। अगर वो दोनों रेशियोज बराबर आती हैं तो फिर ये चारों नंबर proportion में बोले जाएंगे, वरना ये proportion में नहीं होंगे। तो शुरुआत करते हैं। पहले पार्ट के अंदर ये चार नंबर्स हैं आपके, तो 15 और 45 यहाँ पहला और दूसरा नंबर है, तो जो पहली ratio तैयार होगी वो इन दोनों नंबरों से ही होगी, 15 अपॉन 45। और जो दूसरी ratio तैयार होगी वो तीसरा नंबर अपॉन चौथा नंबर होगी। अब ratio करने के लिए इन नंबर्स का हम इनको सिंपलेस्ट फॉर्म में कर देंगे। ये जो फ्रैक्शन आप देख रहे हो इन्हें लोवेस्ट फॉर्म में कर देंगे, वहां से आपकी ratio निकलेगी। 15 और 45 ये दोनों 15 के टेबल में आते हैं। 15 वन जार 15 हो गया और 15 थ्री जार होता है 45। तो मैंने दोनों को 15 से डिवाइड कर दिया। सेम ही नंबर से आपको डिवाइड करना होता है ऊपर और नीचे। 1 और 3 ये दोनों के दोनों किसी सेम टेबल में आते नहीं हैं, तो यही ratio बन गई है इसकी 1:3। अब 40 और 120 को देख लें, 0 से तो 0 ही कट गया, बचा क्या 4/12। 4 और 12 दोनों 4 के टेबल में आते हैं। 4 वन ज़ार फोर हो गया, 4 थ्री ज़ार ट्वेल्व हो गया। अब 1 और 3 ये भी कटना बंद हो गए, तो ratio बन गई 1:3। अब आप देख रहे हो कि दोनों ratio सेम है। जब दोनों ratio सेम आई है यानी कि बराबर आई है तो हम बोलेंगे कि ये चारों नंबर proportion में है। तो अपना आंसर लिख देंगे yes they are in proportion. अब ऐसे ही आपको बाकी पार्ट्स करने हैं। बी पार्ट करते हैं, 33, 121, 9, 96, ये चार नंबर हैं। पहला और दूसरा एक साथ लेंगे, पहला नंबर अपॉन दूसरा नंबर, यहां से एक ratio बनेगी, और तीसरा नंबर अपॉन ये चौथा नंबर, यहां से दूसरी ratio बनेगी। तो 33 और 121 ये दोनों 11 के टेबल से डिवाइड हो जाते हैं। 33 को मैं 11 से डिवाइड करूंगा तो 3 आएगा।
और 121 को जब मैं 11 से डिवाइड करूंगा तो ये 11 ही आ जाएगा। 11 का स्क्वायर होता है 121। 3 और 11 ये दोनों किसी सेम टेबल में नहीं आते हैं, तो ratio फाइनली 3:11 बन गई है। अब अगले पे आते हैं, 9 और 96, ये दोनों के दोनों 2 से तो डिवाइड नहीं होंगे। 2 का रूल 9 वाले में नहीं लग रहा है। 2 के बाद प्राइम नंबर होता है 3, मैं 3 से चेक करता हूं, 9 तो 3 से डिवाइड हो जाता है, 96 होगा या नहीं होगा उसके लिए हम डिविजिबिलिटी टेस्ट कर लेते हैं। 3 का रूल ये होता है कि डिजिट्स का सम 3 के टेबल में आना चाहिए। 9 और 6 का मैंने सम किया तो ये 15 आ गया, 15 3 के टेबल में आता है, इट मीन्स 96 भी 3 से डिवाइड हो जाएगा। तो दोनों को मैं 3 से डिवाइड करूंगा, 9 को 3 से डिवाइड करूंगा तो 3 आ जाएगा और 96 को मैं यहां कर लेता हूं, इसे मैं 3 से डिवाइड करूंगा तो 3 थ्री ज़ार नाइन हो गया, ऊपर से 6 उतर गया और 3 टू ज़ार ये 6 हो गया, तो 32 आ जाएगा। 32 आ गया तो 3 बाय थर्टी टू हो गया ये। अब 3 तो 3 से डिवाइड हो जाएगा लेकिन 32 नहीं होगा। और इसके बाद आप देख रहे होगे कि 3 और 32 किसी सेम टेबल में नहीं आते हैं, तो ये इसकी लोवेस्ट फॉर्म ही बन गई है और यही इसकी ratio बन जाएगी 3:32। अब दोनों रेशियोज को देखिए आप, ये 3:11 है, ये 3:32 है, तो रेशियोज तो बराबर नहीं है, तो आपका आंसर हो गया है नो। नो के आगे आपको यही लैंग्वेज लिखनी है, they are not in proportion. अब इसी तरह से हम सी पार्ट करेंगे। तो सी पार्ट के अंदर नंबर्स दे रखे हैं आपको 24, 28, 36, 48। तो पहला नंबर अपॉन में दूसरा नंबर, यहां से ratio बनेगी। तीसरा नंबर अपॉन में ये चौथा नंबर, यहां से दूसरी ratio बनेगी। काटना शुरू करते हैं इनको। 24, 28, मैं सबसे छोटे से स्टार्ट करता हूं क्योंकि वो आसान होता है। अगर आपको बड़ा टेबल नहीं आता तो आप छोटे से स्टार्ट कीजिए। दोनों 2 से डिवाइड हो रहे हैं। 24 को 2 से डिवाइड करूंगा तो 12 आएगा, 28 को 2 से डिवाइड करूंगा तो 14 आएगा। ये दोनों भी 2 से डिवाइड हो रहे हैं। 12 को 2 से डिवाइड करेंगे तो 6 आएगा और 14 को 2 से डिवाइड करेंगे तो 7 आएगा। 6 और 7 किसी सेम टेबल में नहीं आते हैं, तो ratio बन गई है 6:7। अब अगली पे आते हैं 36 और 48, यहां मैं 2 से स्टार्ट करता हूं। 36 को 2 से डिवाइड करूंगा तो 18 आएगा, 48 को 2 से डिवाइड करूंगा तो 24 आएगा।
फिर से मैं टू से कर लेता हूं, टू से करूंगा तो नाइन आ जाएगा और टू से करूंगा तो ट्वेल्व आएगा। नाइन और ट्वेल्व दोनों टू से डिवाइड नहीं होते हैं, नाइन नहीं होगा ना, ट्वेल्व तो हो जाएगा, लेकिन ये दोनों थ्री से डिवाइड हो जाते हैं, तो दोनों को थ्री से डिवाइड कर लेते हैं। नाइन को थ्री से डिवाइड किया थ्री आ गया, ट्वेल्व को थ्री से डिवाइड किया फोर आ गया। अब थ्री और फोर ये दोनों किसी सेम टेबल में नहीं आते हैं, तो आपकी ratio बन गई है थ्री is to four. अब रेशियोज को कंपेयर कर लीजिए, ये सिक्स is to seven है और ये थ्री is to four है, तो ये तो बराबर नहीं है, तो आप इसका आंसर लिख दोगे नो। नो के आगे आपको ये लैंग्वेज लिखनी है जो मैंने यहाँ पे ऊपर लिख रखी है, they are not in proportion. अब पार्ट नंबर डी करते हैं। डी में नंबर्स हैं thirty two, forty eight, seventy, two hundred ten. तो पहला नंबर अपॉन में ये दूसरा नंबर, और फिर दूसरी ratio के लिए तीसरा नंबर अपॉन में ये चौथा नंबर। अब इनकी लोएस्ट फॉर्म निकाल लेते हैं। थर्टी टू, फोर्टी एट दोनों टू से डिवाइड हो जाते हैं, ये सिक्सटीन आ जाएगा। फोर्टी एट को टू से डिवाइड करेंगे ट्वेंटी फोर आएगा। ये दोनों भी टू से डिवाइड हो जाते हैं, टू से डिवाइड करेंगे एट आ गया, टू से डिवाइड किया ट्वेल्व आ गया। ये दोनों भी टू से डिवाइड हो जाते हैं, इसे टू से डिवाइड किया तो फोर आ गया, इसे टू से डिवाइड किया तो सिक्स आ गया। ये दोनों भी टू से डिवाइड हो जाते हैं, इसे टू से डिवाइड करूंगा तो ये टू आ गया और इसे करूंगा तो ये थ्री आ गया। अब टू और थ्री किसी सेम टेबल में नहीं आते हैं, तो इसकी ratio बन गई है टू is to three. ये मैंने बिल्कुल सिंपल से ही लिया है, टू से स्टार्ट किया है। अगर आपको टेबल की ठीक से नॉलेज है तो आप यहां भी दिमाग लगा सकते हैं, यानी शुरू में भी लगा सकते हैं। ये दोनों के दोनों एट के टेबल में आते हैं, एट, एट के टेबल में एट फोर जार और एट सिक्स जार, आप वो भी लिख सकते थे। या यहां पहुंचने के बाद आपको एकदम से ध्यान आ जाए कि ये दोनों एट के टेबल में आते हैं, तो एट टू जार सिक्सटीन होता है और एट थ्री जार ट्वेंटी फोर होता है। तो यहां आप दोनों को एट से डिवाइड करके डायरेक्ट ये भी लिख सकते थे। अगर बड़े से ना शुरू करें तो कोई दिक्कत नहीं, आप छोटे से स्टार्ट कर सकते हैं। अब आते हैं दूसरे पे, सेवेंटी और टू हंड्रेड टेन। अब पीछे पीछे का तो जीरो कट ही जाता है, आपको पता है, एक से एक कट गया, नंबर बचा सेवन अपॉन ट्वेंटी वन। Seven और ट्वेंटी वन दोनों सेवन से ही डिवाइड होते हैं। सेवन को सेवन से डिवाइड किया वन आ गया, ट्वेंटी वन को सेवन से डिवाइड किया थ्री आ गया। तो वन और थ्री तो आगे कटेंगे नहीं, तो ratio बन गई है वन is to three. अब रेशियोज को देख लीजिए, ये टू is to three है, ये वन is to three है, ये तो बराबर नहीं है। जब ये बराबर नहीं है तो आप लिख दोगे no, no they are not in proportion. D के बाद ई पार्ट करते हैं। ई पार्ट के अंदर आपको नंबर्स दे रखे हैं फोर, सिक्स, एट और ट्वेल्व। तो फोर अपॉन सिक्स लेंगे पहले ratio के लिए और एट अपॉन ट्वेल्व लेंगे दूसरी ratio के लिए। फोर और सिक्स दोनों टू से डिवाइड हो जाते हैं, फोर को टू से डिवाइड किया टू आ गया, सिक्स को टू से डिवाइड किया थ्री आ गया। टू और थ्री प्राइम नंबर्स हैं, आगे किसी से डिवाइड नहीं होंगे, तो ratio बन गई है two is to three. Eight by twelve दोनों टू से ही डिवाइड हो जाते हैं। एट को टू से डिवाइड किया तो फोर आ गया, ट्वेल्व को किया तो ये सिक्स आ गया, फोर बाई सिक्स आ गया, दोनों टू से डिवाइड करेंगे तो ये टू आ गया और इसे करेंगे तो ये थ्री आ गया। अब यहाँ टू बाई थ्री है, ये किसी सेम टेबल में नहीं आते तो ratio बन गई है टू इज टू थ्री. अब आप देखिए फाइनली ये जो दोनों रेशियोज हैं ये बिल्कुल बराबर है। जब ये बराबर है तो that means ये proportion में है, तो यस लिख देंगे, yes they are in proportion. F part number है 33, 44, 75 और 100। पहला नंबर 33 अपॉन दूसरा नंबर 44, इससे एक ratio बनेगी। तीसरा नंबर 75 अपॉन चौथा नंबर 100, इससे दूसरी ratio बनेगी। 33 और 44 दोनों 11 के टेबल में आते हैं। 11 से मैं डिवाइड करूंगा 33 को तो ये 3 आएगा, 44 को करूंगा 11 से डिवाइड तो ये 4 आएगा। 3 और 4 किसी सेम टेबल में नहीं आते हैं तो ratio बन गई है थ्री is to four. Seventy five और 100, आप चाहें तो इसको शुरू में ही 25 से डिवाइड कर सकते हैं क्योंकि 25 के अंदर ये दोनों ही आते हैं, वरना आप 5 से भी कर सकते हैं अगर छोटे से स्टार्ट करना चाहते हैं। तो मैं 5 से करके दिखा दूं आपको। इसे 5 से डिवाइड करोगे, इनमें 5 का रूल लग रहा है इसलिए मैं ऐसा बता रहा हूं आपको। पीछे 5 है, यहाँ 0 है। अगर बड़ा टेबल आपको ध्यान में नहीं आता है तो आपको 2 का, 3 का और 5 का डिविजिबिलिटी रूल तो पता होना चाहिए। अगर पीछे 5 है और 0 है, वो नंबर्स 5 से डिवाइड हो जाते हैं। तो 75 को 5 से डिवाइड करूंगा तो ये 15 आएगा और 100 को 5 से डिवाइड करूंगा तो ये 20 आएगा। तो देखिए छोटा बन गया ना अब नंबर। अब ये दोनों नंबर्स 5 के टेबल में आते हैं क्योंकि 5 से फिर से रूल लग रहा है। 5 से डिवाइड करूंगा तो 3 आ गया, 20 को 5 से डिवाइड करूंगा तो ये 4 आ गया। अब 3 और 4 किसी सेम टेबल में आते नहीं हैं तो ratio बन जाएगी थ्री इज टू फोर. अब दोनों रेशियोज को देख लीजिए, ये भी थ्री इज टू फोर है और ये भी थ्री इज टू फोर है। दोनों रेशियोज बराबर आई है ना, इट मीन्स इसका आंसर होगा यस। आगे की लैंग्वेज आप पूरा लिख देना, yes they are in proportion. तो ये लास्ट पार्ट था, क्वेश्चन खत्म। नेक्स्ट क्वेश्चंस के लिए नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए गुड बाय।